Hello everyone, welcome back to the channel Edutyee once again. तो आप लोगों का फाइनल रिजल्ट आ चुका है KGMU ABVMU BSc Nursing 2022 का। इसके पहले जो रिज़ल्ट आया था उसमें सिर्फ मार्क्स मेंशन किए गए थे आप लोगों के, बट अभी जो रिज़ल्ट फाइनल आया है उसमें आप लोग अपनी overall rank and category rank भी देख सकते हैं। सो, इससे पहले कि जो साइट है ओवरलोड हो जाए या वेबसाइट का सर्वर डाउन हो जाए, आप लोग अपना अपना फाइनल रिज़ल्ट चेक कर लीजिए। मैंने फाइनल रिज़ल्ट की Direct Link डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, तो आप लोग उस लिंक पर पहले क्लिक करिएगा। जब आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपका इस तरह का गूगल में पेज ओपन होगा। यहाँ पर गूगल में जो फर्स्ट पोस्ट है आपको इस पर क्लिक करना है। Then इस तरह का इंटरफेस आप लोगों की स्क्रीन में ओपन हो जाएगा। फिर आप लोगों को नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है, वहाँ पर आप लोगों को Direct Link दी गई है, आप लोग वहाँ से अपना फाइनल रिजल्ट चेकआउट कर सकते हैं। तो यहाँ पर जब आप स्क्रॉल करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है KGMU BSc Nursing entrance exam 2022 final result with rank. तो यहाँ पर आप रिजल्ट का यहाँ पे आपको Direct Link गई है, लिंक एक्टिवेटेड, तो क्लिक here पे आप लोगों को क्लिक करना है। फिर आप देख सकते हैं आपका जो Direct Link है वो ओपन हो जाएगा। यहाँ पे लिखा है कैंडिडेट फाइनल रिजल्ट। तो पहले की तरह यहाँ पर आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, जो रजिस्ट्रेशन आईडी दी गई आपके एडमिट कार्ड में और जो रोल नंबर दिया गया है वो आप लोगों को यहाँ पर फिल करना है और उसके बाद गेट मार्क्स में क्लिक करके आप लोगों को अपना रिज़ल्ट ओपन करना है। मैं आप लोगों को एक रिज़ल्ट ओपन करके दिखा देती हूँ। तो आप लोग देख सकते हैं कि अभी ये लिंक एक्टिवेट है और ये रिज़ल्ट ओपन हो रहा है। तो रिज़ल्ट में क्या-क्या चीज़ें आप लोगों की मेंशन की गई है वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका कोर्स है BSc nursing and registration number, roll number, candidate name, father's name, date of birth. फिर यहाँ पे कैटेगरी आपकी दिख जाएगी एंड और स्क्रॉल करने पर नीचे आप लोगों को यहाँ देख सकते हैं आपका जेंडर, ओवरऑल रैंक आपको देखने को मिल जाएगी और उसके नीचे आपको मिल जाएगा कैटेगरी रैंक। तो आप लोगों को अपनी फाइनल रैंक और नंबर तो आप लोगों को पहले ही पता चल गए थे जो इसके पहले रिजल्ट आया था, बट यहाँ पर overall rank, category rank and sub category rank जो है वो आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। तो इससे पहले कि वेबसाइट जो है उसका सर्वर डाउन हो, आप लोग प्लीज़ अपना अपना जो रिज़ल्ट है फाइनल चेक कर लीजिए। Direct Link दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, आप उसी से करिएगा because आप KGMU की ऑफिशियल वेबसाइट में जाएंगे बहुत सारी लिंक्स में क्लिक करना पड़ेगा। इसके बाद यहाँ नीचे कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दी गई है, ये पॉइंट्स दिए गए हैं, आप इनको रीड कर लीजिएगा क्या बोला है। एंड ये लास्ट में आपका काउंसलिंग रिलेटेड पॉइंट है। Counselling will be conducted by director general of medical education Lucknow and dates will be declared by them and publish on the official website. अभी काउंसलिंग की जो डेट्स है डिक्लेयर नहीं की गई हैं, जब भी वो डेट्स आएंगी तो ऑफिशियल वेबसाइट में मेंशन कर दी जाएंगी। एंड जैसे भी कोई लेटेस्ट अपडेट आता है मेरिट लिस्ट और काउंसलिंग से रिलेटेड तो मैं आप लोगों को अपने वीडियोज़ के थ्रू अपडेट करती रहूँगी। सो मेक श्योर आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए and also press the bell icon for more update. Thank you for watching this video. See you guys in my next video. Till then bye bye.